हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका exam gurooji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 1 जुलाई 2022 है और आज से शुरू होने जा रहा है आपके लिए हमारा करंट अफेयर का वीडियो। आज के वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको हमारे Telegram चैनल से और Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं नीचे दी गई लिंक से। इसके अलावा ये पीडीएफ आपको Examgurooji की एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगी। बात करेंगे थॉट ऑफ द डे में आज के हमारे थॉट की, और आज का हमारा थॉट है सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। दुनिया में बहुत से लोग, अधिकांश लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं। वो करना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन उनको अभी यही प्रॉब्लम रहती है कि आखिर लोग क्या कहेंगे, चार लोग क्या कहेंगे, दो लोग क्या कहेंगे। उसके कारण से कई ऐसे काम हैं वो जो कर सकते हैं और अपने काम को आगे बढ़ाकर अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि वो तो ये देख रहे होते हैं लोग क्या कहेंगे। तो जब तक आप लोगों के नज़रिए से अपनी ज़िंदगी को देख जियोगे, लोगों के नज़रिए से अपने आप को देखोगे, आप जीवन में वो उन्नति, वो मुकाम हासिल नहीं कर पाओगे जो आप कर सकते हैं। तो चिंता करना छोड़ दीजिए कि लोग क्या कहेंगे। आप काम कीजिए, मेहनत कीजिए, वही लोग कहेंगे हमें तो पहले से पता था आप ये काम करके दिखा देंगे। तो बिना किसी चिंता के, फिक्र के आपको अपने काम में लग जाना चाहिए। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे आज के पहले प्रश्न की। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है। तो महाराष्ट्र में एक लंबा ड्रामा चला और इस लंबे ड्रामे के बाद फाइनली एकनाथ शिंदे ने वहां पर मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। पहले देवेंद्र फडणवीस बनने वाले थे मुख्यमंत्री, लेकिन बाद में एकदम से यह खबर आती है कि एकनाथ शिंदे वहां के मुख्यमंत्री बन गए हैं। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो शिवसेना के जो नेता थे बागी हो गए थे, उद्धव ठाकरे पहले वहां के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। उनके नेता एकनाथ शिंदे ने महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ भी ले ली है और ये शपथ दिलवाई है महाराज, महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी जी के द्वारा। इस प्रकार से जो एकनाथ शिंदे हैं वो 20वें मुख्यमंत्री यहां पर बन गए हैं और साथ ही देवेंद्र फडणवीस ने उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। बात करें महाराष्ट्र की तो यहाँ की राजधानी मुंबई है और मुख्यमंत्री नए बन गए हैं एकनाथ शिंदे, राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, ये याद रखिएगा। बात करें दूसरे प्रश्न की, दूसरा प्रश्न है कि भारत में कब से सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और ये प्रतिबंध लगाया गया है 1 जुलाई से, यानी कि सी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है 1 जुलाई। अब सिंगल यूज प्लास्टिक में भी कौन-कौन से आइटम को बैन किया गया है ये जान लीजिए। तो भारत सरकार के द्वारा 1 जुलाई से जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उस पर पूरी तरह से बिक्री पर उसको बैन कर दिया गया है। अब कौन-कौन सी चीजें बैन की गई हैं तो प्लास्टिक स्टिक वाले ईयरबड्स जो कान में लगाते हैं, गुब्बारों की प्लास्टिक स्टिक जो गुब्बारों में प्लास्टिक स्टिक लगी हुई रहती है, प्लास्टिक के झंडे, Candy stick, ice cream stick, सजावट वाला थर्माकोल, प्लास्टिक प्लेट और कप, इस प्रकार की चीजों को प्रतिबंधित किया गया। करीब करीब 19 चीजें हैं जिनको प्रतिबंधित किया गया है। आप में से बहुत से लोग जानते होंगे कि प्लास्टिक की जो स्ट्रॉ आती थी, जिसको हम जो फ्रूटी वगैरह में आती थी, उसको अंदर डाल के उस स्ट्रॉ से फ्रूटी वगैरह या माजा वगैरह पिया करते थे, तो वो भी अब पूरी तरह से बैन हो गई है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा प्लास्टिक पैकिंग आइटम और प्लास्टिक इनविटेशन कार्ड को भी प्रतिबंधित किया गया है, तो ये आप याद रखिएगा। 1 जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक क्यों इसको बैन किया गया है, तो इसका कारण आपको सभी को पता है कि जो सिंगल यूज प्लास्टिक होती है उसको समाप्त होने में, उसको खत्म होने में 400 से 500 साल लगते हैं और दुनिया में कई प्रकार की बीमारियां, बहुत सारी गंदगी इसके कारण होती हैं और प्रदूषण होता है, तो इसके कारण इसके जो यूज है इसको बैन किया गया है। बात करेंगे तीसरे प्रश्न की कि जूनियर फर्नांड मार्कोस ये किस देश के राष्ट्रपति पद की इन्होंने शपथ ली है। देखिए, इस प्रकार के प्रश्न आपसे लगातार आपकी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा नाम और किस देश के ये राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या राष्ट्राध्यक्ष बनते हैं, तो ये बने हैं फिलीपींस के, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो जूनियर फर्डिनेंड मार्कोस ये मनीला जो कि फिलीपींस की राजधानी है, यहाँ पर इन्होंने फाइनली राष्ट्रपति पद की शपथ ले ली है और इन्होंने स्थान लिया है रोड्रिगो दुर्देते का, ये भी याद रखिएगा। इससे पहले यही राष्ट्रपति हुआ करते थे। अभी वर्तमान में जो राष्ट्रपति दुर्देते हैं उनकी पुत्री है सारा दुर्देते, और सारा दुर्देते वहां पर अब उपराष्ट्रपति बन गई है। मार्कोस साहब जो राष्ट्रपति बने हैं उनके सामने एक तो सबसे बड़ी समस्या कोरोना महामारी के कारण जो बहुत ज़्यादा महंगाई हुई है और इस देश पर बहुत सारा कर्ज का बोझ भी आ गया है, तो इस प्रकार की चुनौतियां इनके सामने अब रहेंगी। बात करें फिलीपींस की तो राजधानी जैसा कि मैंने आपको बताया मनीला है। राष्ट्रपति बन गए हैं जूनियर फर्डिनेंड मार्कोस और मुद्रा यहाँ की फिलीपींस पेसो है। अब मैप में मैं आपको फिलीपींस लिए चलता हूं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये है हमारा भारत और हमारे भारत से अगर आपको फिलीपींस जाना है तो आपको मूव करना पड़ेगा भारत में पूर्व दिशा की तरफ। पूर्व दिशा में आप जाएंगे तो ये जो आपको देश दिखाई दे रहा है ये देश फिलीपींस है। यहाँ पर आप फिलीपींस का झंडा आप देख सकते हैं। फिलीपींस की बात करें तो इसके आसपास कौन कौन से देश है ये भी आपको पता होना चाहिए। राजधानी यहाँ की मनीला है। ऊपर देखेंगे तो ताइवान है, इस तरफ नीचे की तरफ देखेंगे तो मलेशिया और इंडोनेशिया की सीमा लगी हुई है। बाकी ये फिलीपींस, इस तरफ का क्षेत्र फिलीपींस सागर कहलाता है, इस तरफ का जो क्षेत्र कहलाता है वो साउथ चाइना सी के नाम से इसको जाना जाता है और बीच में जो है सुलू सी, ये जो फिलीपींस और मलेशिया के बीच में है इसको सुलू सी कहा जाता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगला प्रश्न चौथा है कि इसरो ने PSLV C fifty three rocket द्वारा किस देश के तीन उपग्रहों को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है और ये प्रक्षेपित किए गए हैं सिंगापुर के उपग्रह, यानी कि सी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है इसकी। तो जो राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, इसरो ने श्री हरिकोटा में जो स्पेस पोर्ट है वहां से PSLV C fifty three rocket इसके द्वारा सिंगापुर के तीन उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। अब ये खबर इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इस प्रकार के प्रक्षेपण पीएसएलवी के द्वारा लगातार किए जाते रहे। तो ये खबर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो पीएस जो इसरो है, इसरो का एक व्यावसायिक कंपनी इसरो ने बनाई है जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, और उसके द्वारा अब दो उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया जा चुका है। अब ये न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड करती क्या है? ये एक प्रकार का वाणिज्यिक विभाग है या वाणिज्यिक उपक्रम है इस इसरो का, जो कि इस प्रकार के कामों को करेगी। दूसरे देशों के लिए इसरो अपनी सेवाएं देता है, जैसे हमने अभी जो सिंगापुर है उसके उपग्रह को लॉन्च किया, तो इसी प्रकार के वाणिज्यिक कामों को करने के लिए ये कंपनी बनाई गई है। पहली बार जो वाणिज्यिक सफलतापूर्वक प्रक्षेपण हमने किया था वो किया था फ्रेंच गोयाना से आरीनिवेसी रॉकेट से G S T twenty four संचार उपग्रह का। तो ये आप याद रखेंगे, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकता है। अब बात करें इसरो की। इसरो मतलब Indian space research organisation, short में इसको इसरो कहा जाता है। बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है, स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को और वर्तमान में इसके अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं। इसके साथ जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है इसकी स्थापना हुई थी सोलह, छह मार्च 2019 को, याद रखिएगा 6 मार्च 2019, और ये इसरो का एक वाणिज्यिक अंग है। बात करें पांचवें प्रश्न की कि किसके द्वारा business reform action plan B R A P 2020 को जारी किया गया है, तो ये जारी किए गए हैं भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो वित्त मंत्री हैं भारत की निर्मला सीतारमण और इन्होंने एक नया action plan business reform action plan 2020 जारी कर दिया है। अब इसके तहत इसमें क्या किया गया है, जो बिजनेस स्टार्ट करने होते हैं उन राज्यों को इसके तहत क्या रैंकिंग दी गई है, उपलब्धि प्राप्त करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं वो इसमें बताया गया है। इन राज्यों में व्यापार में आसानी के लिए जो प्रक्रियाएं अपनाई गई हैं, बेहतर सेवाएं अपनाई गई हैं, ऑनलाइन प्रौद्योगिकी अपनाई गई है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस को जल्द से जल्द स्टार्ट किया जा सके और उनकी जो कंप्लायंसेज होते हैं उसको स्टार्ट करने में लोगों को परेशानी ना आए। तो ऐसे सात राज्य हैं जिनको शीर्ष उपलब्धि हासिल की है, वो हैं आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, पंजाब, तेलंगाना और तमिलनाडु। ये वो राज्य हैं जिन्होंने अपने यहाँ बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो माहौल है उस माहौल को सुधार करने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है और लोगों का बिजनेस जल्द से जल्द स्टार्ट, स्टार्ट हो जाए, उनको ज़्यादा परेशानियां ना आए, उसके लिए काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया है। बात करेंगे छठवें प्रश्न की कि उच्च गति के विस्तारित हवाई लक्ष्य वाले विमान अभ्यास का सफल परीक्षण किया गया है। तो अभ्यास क्या है? ये एक आ, विमान है, राइट, और इसका जो परीक्षण किया गया है वो किया गया है चांदीपुर उड़ीसा में, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे एक छोटा सा ये विमान है। अब इसकी डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत ने देश में ही विकसित उच्च गति विस्तारित हवाई लक्ष्य, इसका नाम रखा गया है अभ्यास। इसका क्या किया गया है, ओडिशा के चांदीपुर में जो समेकित परीक्षण रेंज है वहां पर इसका सफल परीक्षण किया है। तो इस प्रकार से एक विमान होता है और ये क्या कर सकता है, टारगेट को हिट कर सकता है। अभ्यास का डिजाइन निर्माण जो किया गया है वो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, जिसको हम डीआरडीओ कहा जाता है, उसका एरोनॉटिकल डेवलपमेंट प्रतिष्ठान जो है उसके द्वारा इसको विकसित किया गया है। बात करें डीआरडीओ की, यानी कि defence research and development organisation की, तो 1958 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, इंग्लिश में कहा जाता है strength origin is in science. बात करें सातवें प्रश्न की कि किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर कैपस्टोन मिशन लॉन्च किया है और इसको लॉन्च किया गया है अमेरिका के नासा के द्वारा, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो अमेरिका का जो स्पेस एजेंसी है नासा, उसने कैपस्टोन अंतरिक्ष यान लॉन्च कर दिया है और ये इस प्रकार का एक अंतरिक्ष यान है और इसके साथ ही जो आर्टेमिस अंतरिक्ष कार्यक्रम है उसकी शुरुआत कर दी गई है। छह माह तक ये यान क्या करेगा, जो चांद है, जो चंद्रमा है, उसके चारों ओर परिक्रमा करेगा और नासा के द्वारा एक लूनर गेटवे के नाम से एक वहां पर क्या किया जाने वाला है, स्पेस स्टेशन बनाया जाने वाला है। तो उसके इस्तेमाल से पहले कक्षा की स्थिरता को परीक्षित कर, परीक्षण करेगा कि आखिर ये जो हम स्पेस स्टेशन चाइना चांद के लिए पहुंचाएंगे, मून के लिए पहुंचाएंगे, तो उसकी कक्षा किस प्रकार की होनी चाहिए। लूनर गेटवे क्या है, चांद के चारों ओर घूमने वाला एक स्पेस स्टेशन होगा। जैसे अभी एक अंतर्राष्ट्रीय space station, international space station अंतरिक्ष में मौजूद है जो पृथ्वी की परिक्रमा करता है, तो उसी प्रकार से चंद्रमा की परिक्रमा करने के लिए इसको लॉन्च किया जाएगा। और आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत मानव को 50 साल बाद फिर से चंद्रमा पर अमेरिका के द्वारा लैंड करवाया जाएगा और उसी के तहत ये जो स्पेस स्टेशन है जो ये बनाया जा रहा है। बात करेंगे आठवें प्रश्न की कि हाल ही में महाराष्ट्र के औरंगाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। तो बहुत लंबे समय की एक मांग थी और वर्तमान में जिस पार्टी की सरकार थी और जिस पार्टी की बदलकर सरकार बन गई है वो है शिवसेना। तो शिवसेना की मांग थी, शिवसेना की मांग को शिवसेना ने पूरा कर दिया है और ये संभाजी नगर मुख्यमंत्री साहब जो वर्तमान में निवर्तमान रह गए हैं, यानी कि इससे पहले जो थे उद्धव ठाकरे, उन्होंने जाते जाते ये जो नगर था औरंगाबाद, इसका नाम चेंज कर दिया गया है और इसके नाम को चेंज करके संभाजी नगर कर दिया गया है। और एक और शहर का नाम चेंज किया गया है, इसकी डिटेल देख लीजिए। तो महाराष्ट्र का जो औरंगाबाद जिला है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है संभाजी नगर। और इसके साथ ही एक और यहाँ का शहर है उस्मानाबाद, उस्मानाबाद का भी नाम बदलकर धाराशिव किया गया है, ये याद रखिएगा। धाराशिव जो है उस्मानाबाद का पुराना नाम है, और लोकल में इसको अभी भी धाराशिव के नाम से ही जाना जाता है। उस्मानाबाद तो इसको सिर्फ कागजों में कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। जबकि औरंगाबाद की बात करें तो इसका नाम चेंज हुआ था सत्रहवीं शताब्दी में, और मुगल सम्राट औरंगजेब जो था, जब उसको इस क्षेत्र का गवर्नर यानी दक्षिण क्षेत्र का गवर्नर उसको बनाया गया था उसके पिता के द्वारा, तब इसका नाम चेंज हुआ था। इसके अलावा जो नवी मुंबई एयरपोर्ट है उसका भी नाम अब बदल दिया गया है और उसको कर दिया गया है डी वाई पाटिल एयरपोर्ट। तो ये आप याद रखेंगे, उद्धव ठाकरे जी के अंतिम काम यही थे। बात करेंगे अब हम नवे प्रश्न की कि हाल ही में किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़े नवाचार परिसर टी हब 2.0 का उद्घाटन किया गया है। याद रखिएगा ये किया गया है तेलंगाना में, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। तो क्या है ये टी हब? तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। इन्होंने तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में बिजनेस इंक्यूबेटर जिसका नाम है टी हब, इसकी सुविधा का उद्घाटन किया है। ये बिजनेस इंक्यूबेटर क्या होता है? एक्चुअल में जो स्टार्टअप्स होते हैं, जो नए नए बिजनेस स्टैब्लिश्ड हो रहे होते हैं, उनको एक प्रकार से संवर्धन करने के लिए उनको वहाँ पर काफ़ी सारी सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं और वहाँ पर एक प्रकार से वो जो स्टार्टअप, छोटा जो स्टार्टअप होता है, छोटा जो बिजनेस होता है, उसके लिए काफ़ी सारी फैसिलिटी दी जाती है ताकि वो स्टार्ट स्टार्टअप खुद को ग्रो कर सके। तो ये जो इस ये जो सबसे बड़ा केंद्र बनाया गया है, तो ये किस मामले में बड़ा केंद्र है? तो भवन के साइज के मामले में करीब 5.82 लाख वर्ग फुट से अधिक पर यह भवन निर्मित किया गया है और दुनिया का सबसे बड़ा भी ये नवाचार परिसर बन गया है। और ये जो नवाचार परिसर है, इस दूसरा जो सबसे बड़ा नवाचार परिसर है स्टार्टअप इंक्यूबेटर स्टेशन है, वो एफ फ्रांस में स्थित है। 2015 में ही इसकी टी हब की स्थापना की गई थी। टी हब ये मतलब टेक्नोलॉजी हब। हैदराबाद में एक नवाचार केंद्र, पारिस्थितिकी केंद्र, पारिस्थितिकी तंत्र सक्षम के रूप में इसको स्थापित किया गया था। याद रखिएगा अभी टी पॉइंट, ये जो टी हब 2.0 को इनोग्रेट किया गया है, यानी 2015 में टी हब बना था और ये टी हब का नेक्स्ट वर्जन है, याद रखिएगा। बात करें तेलंगाना की तो भारत का उनतीसवां सबसे नया राज्य है। इसकी स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। राजधानी इसकी हैदराबाद है। यहाँ के मुख्यमंत्री के चंद्र चंद्रशेखर राव हैं और राज्यपाल तमिलसई सुंदरराजन हैं।
बात करेंगे दसवें प्रश्न की कि किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी इयॉन मॉर्गन ने संन्यास की घोषणा कर दी है और ये जो थे इंग्लैंड के खिलाड़ी थे और कप्तान भी। सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो इंग्लैंड की जो विश्व कप विजेता कप्तान है इयॉन मॉर्गन, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास का ऐलान किया और एकदम से ये ऐलान किया गया है। मॉर्गन के नेतृत्व में ही 2019 में लॉर्ड्स में पहली बार आईसीसी पुरुष विश्व कप इंग्लैंड की टीम ने जीता था। उसकी कप्तानी इयॉन मॉर्गन ने ही की थी। इनके द्वारा 248 वनडे मैचेस खेले गए हैं, उसमें 7,701 रन और 115 टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं, उसमें दो हज़ार चार सौ अट्ठावन रन बनाए गए हैं। तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर का वीडियो। आपको कैसा लगा करंट अफेयर का वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसमें क्या और नया और क्या बदलाव चाहते हैं वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। अब बात करेंगे आज के सवाल की। आज के सवाल का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। नीति आयोग के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनमें से कौन नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आज की बात करेंगे यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।